दोस्तों, एनपीए मामले में हाल ही में आरबीआई के तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था और उसको तुरंत लागू करने के लिए बोला गया था बैंक को, लेकिन दोस्तों बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस आदेश के ऊपर रोक लगा दिया है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये जो रोक लगा है ये कौन सा आदेश के ऊपर लगा है और ये रोक लगने के बाद इसके ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा, इस वीडियो में मैं डिटेल्स में बात करूंगा। सो दोस्तों, मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर नए हो, ऐसा ही वीडियो आगे भी देखना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करिएगा। दोस्तों, हाल ही में आरबीआई की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था जहां पे नॉन परफॉर्मिंग एसेट का जो loan status है उसके ऊपर एक जो है गाइडलाइन आया था, जहां पे ये बोला गया था कि बैंक अगर चाहे तो कोई भी अकाउंट को जहां पे इंटरनल ऑडिट में फ्रॉड निकल के आया है तो उसको फ्रॉड डिक्लेयर कर सकता है। अब यहाँ पे कस्टमर का जो पक्ष है वो चाहे सुन भी सकता है, नहीं भी सुन सकता है। मतलब विदाउट कस्टमर का जो पक्ष है वो बिना सुने ही उस लोन को फ्रॉड घोषित कर सकता है based on the internal audit. तो इसको चैलेंज करते हुए याचिका दायर किया गया था हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट ने इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन दागे थे कि हाँ, अगर आप फ्रॉड घोषित कर रहे हो तो कस्टमर को भी पक्ष एक बार सुनना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कस्टमर का भी कुछ जो है पॉइंट्स हो, क्योंकि एक बार फ्रॉड अगर घोषित हो जाता है कोई भी लोन अकाउंट तो उस सिनारियो में बैंक के पास ये राइट आ जाता है कि उसके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग कर सकता है, क्योंकि फ्रॉड मतलब चार सौ बीस से धोखाधड़ी का केस है। बेसिकली कोई लोन अगर एनपीए हो जाता है वहाँ पर डायरेक्टली कोई कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं होता, लेकिन हाँ, अगर वो लोन फ्रॉड घोषित हो जाता है तो उस सिनारियो में क्रिमिनल प्रोसीडिंग भी हो सकता है। तो इसके लिए जो है कोर्ट की तरफ से ये सब टिप्पणी किया गया था और फाइनली जो जवाब है वो दोनों तरफ से आया था, बैंक के तरफ से भी आया था, जो याचिका करता था उनके तरफ से आया था। तो सब कुछ सुनने के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट ने फाइनली जो दोस्तों सितंबर ग्यारह तारीख, मतलब अभी तो अभी आपका जून चल रहा है, तो आने वाला सितंबर का ग्यारह तारीख तक जो है इसको फर्दर जो है बैन लगा दिया है। मतलब अभी तक इसके ऊपर कोई भी एक्शन बैंक नहीं ले पाएगा, फिलहाल पॉज कर दिया गया है और इसके ऊपर जब तक पूरा फाइनल सुनवाई नहीं हो जाता तो तब तक इसके ऊपर कोई बैंक एक्शन नहीं ले सकता। मतलब बैंक चाहते हुए भी कोई भी अकाउंट को डायरेक्ट फ्रॉड घोषित नहीं कर सकते। एज यूजुअल अगर कोई किसी को फ्रॉड घोषित करना है तो बैंक को पर्सनली जो है कस्टमर का पक्ष भी जो है सुनना पड़ेगा, उसके बाद ही बैंक कुछ डिसीजन ले सकता है। लेकिन जो नया आदेश है उसको लागू नहीं हो सकता। लेकिन दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा दो दिन पहले ही जो है आरबीआई ने एक और सर्कुलर लाया था सेटलमेंट रिगार्डिंग। वहाँ पे आरबीआई ने साफ साफ ये कहा था कि कोई भी अकाउंट अगर फ्रॉड घोषित हो चुका है या फिर विलफुल डिफॉल्ट हो चुका है तो बैंक चाहे वहाँ पे जाके डायरेक्टली कॉम्प्रोमाइज सेटलमेंट भी कर सकता है। तो अगर ये दोनों सर्कुलर को अगर जोड़ के देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो है कस्टमर के ऊपर उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आने वाला, चाहे फ्रॉड घोषित कर दे या फिर ना कर दे। लेकिन हाँ, बैंक के पास ये तो राइट हमेशा ही रहता है कि कोई भी अकाउंट अगर फ्रॉड घोषित हो जाता है तो उसके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग बैंक के पास राइट होता है, वो के ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग चालू कर सकता है। सो आपके हिसाब से ये जो हाई कोर्ट का आदेश है कि यह सही है कि गलत है, मुझे जरूर बताइए। सो दोस्तों, हम मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।